दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है, अभिनंदन है आपके अपने YouTube channel RN Institute Allahabad में। दोस्तों, जैसा कि थंबनेल पर नजर आ रहा है, आज हम आपसे बात करने वाले हैं UPTET एग्ज़ाम 2022। दोस्त, आप जानते हैं कि जो आपका UPTET का एग्ज़ाम हुआ था वह 23 जनवरी को सकुशल संपन्न कराया गया था, ठीक है। और उसी वक्त आपको यह बताया गया था कि 23 फरवरी को आपका जो संशोधित आंसर की है वह आएगी, और वही तुरंत बताया गया था कि 25 फरवरी को आपका रिजल्ट जारी किया जाएगा, ठीक है। दोस्त, आज आप जानते हैं कि आज 25 तारीख हमारी है, ना ही 23 तारीख को हमारी ऑफिशियल आंसर की आई, हालांकि पहले जारी हो चुकी थी, लेकिन एक संशोधित आंसर की आती है, ना ही वह संशोधित आंसर की आई और ना ही वह रिजल्ट आया, ठीक है। कारण यह है कि आप लोग बता रहे हैं चुनाव में जो आचार संहिता लगी हुई है, कारण उसी का बता रहे हैं। तो एक सवाल मेरे दिमाग में आ रहा है, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, क्या जब आचार संहिता लगे, लगनी थी आपको नहीं पता था? आपने पर बच्चे के हिसाब से पाँच सौ रुपये फीस के लिए लिया है, आप क्या लिए? यह पाँच सौ फीस जो हम लोग आपत्ति दर्ज किए हैं, क्या जब आप पाँच सौ रुपये फीस ले रहे थे तो उस समय आचार संहिता नहीं लगी थी? लगी थी, क्योंकि यहाँ पाँच सौ रुपये का मामला है और यहाँ नीचे हमारा आता है रिजल्ट का मामला। पाँच सौ रुपये लेने में ये बहुत तेजी दिखाए और वहीं अगर रिजल्ट की बारी आई तो यह जीरो हो गए, ठीक है। देखिए, यह कहीं ना कहीं हमारे और आपके साथ विश्वासघात किया जा रहा है। देखिए, हमने लिखा है ऑफिशियल अपडेट, ऑफिशियल नोटिस निकल कर आई है, पीएनपी ने जारी किया रिजल्ट घोषित करने की डेट। दोस्त, आज सुबह से ही आप परेशान हैं। सुबह से क्या अगर बात किया जाए तेईस तारीख से जब आपकी संशोधित आंसर की नहीं आई, तब से आप लगातार यह पूछ रहे हैं कि जो रिजल्ट है वह क्या पच्चीस तारीख को आ पाएगा। अरे भैया, जब रिजल्ट ही, जब संशोधित आंसर किए नहीं आए तो रिजल्ट घोषित होने का कोई मतलब नहीं है, कोई चांस नहीं है। इसलिए आज पीएनपी की तरफ से एक जो है रिजल्ट घोषित करने की डेट निकल कर आई है और आपका सबसे ज़्यादा कमेंट यह आ रहा था कि कॉमन नंबर का मामला हल हुआ या नहीं हुआ, और नीचे हमने लिखा है अगर इतने नंबर पा रहे हैं तो पास की श्रेणी में आप हैं, ठीक है। इन सभी पर मैं बेहतरीन रूप से बात करूंगा। मैं आपसे एक बार कहना चाहूँगा, अगर वीडियो आज आपका पसंद आता है तो आप अपने फीडबैक अवश्य दीजिएगा। देखिए, हम बात करते हैं पहले कॉमन नंबर पर। सबसे पहली चीज़ आप यह जानिएगा कि जो एससी और ओबीसी कैंडिडेट हैं, ठीक है, जो एससी और ओबीसी कैंडिडेट हैं उनकी जो पास मार्किंग होती है वह बयासी नंबर होती है। और अगर हम वही कॉमन नंबर की बात करें, अगर आप अभी तक जो है अपने आप को सतहत्तर अठहत्तर नंबर को काउंट कर रहे हैं, ठीक है, सतहत्तर अठहत्तर नंबर को काउंट अगर आप कर रहे हैं तो आप यह मान के चलिए कि पास होने की श्रेणी में है, ठीक है।
देखिए, अगर बात किया जाए तीन से चार नंबर बढ़ने की प्रबल संभावनाएं हैं, यह जान लीजिए, क्योंकि कल जब यह वार्ता हुई तो उन्होंने बताया कि भैया तीन से चार नंबर ज़्यादा नहीं बढ़ पाएंगे किसी भी कीमत पर, ठीक है, तो तीन से चार नंबर बढ़ेंगे। अगर आप वहीं जनरल कैंडिडेट से बिलोंग कर रहे हैं तो अगर आपका अट्ठासी नंबर है, नब्बे नंबर तो पास मार्किंग होती है, अगर आपका अट्ठासी नंबर है और सत्तासी नंबर है तो भी आप अपने आप को पास की श्रेणी में रख सकते हैं। लेकिन सवाल आता है कि जब रिजल्ट आएगा तब यह हंड्रेड परसेंट क्लियर हो पाएगा। फिलहाल के लिए आप निन्यानवे परसेंट मान कर चलिए कि अगर सत्तासी अट्ठासी नंबर आपका आ रहा है तो आप पास हैं, ठीक है। और आगे अगर हम बात करते हैं रिजल्ट घोषित की, तो आप उस अपडेट के बारे में मैं दिखाने का प्रयास करता हूं। देखिए, यहाँ लिखा गया है यूपी टेट, यूपी टीईटी परिणाम स्थगित चुनाव के बाद आएगा। देखिए, सबसे लिखा गया है अंततः उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यूपी टीईटी 2021 का परिणाम चुनाव आचार संहिता में अटक गया। पूर्व घोषित कार्यक्रम के मुताबिक उत्तर प्रदेश परीक्षा नियामक प्राधिकारी पीएनपी सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी ने परिणाम घोषित करने के लिए शासन से अनुमति मांगी थी, जिसे शासन की समिति में ने गुरुवार को स्थगित कर दिया। इस कारण से 25 फरवरी को घोषित किए जाने वाले परिणाम अब जारी नहीं किया जाएगा। परिणाम जारी करने के लिए आचार संहिता खत्म होने के बाद नई तिथि तय की जाएगी। पर्चा लीक होने पर 28 नवंबर 2021 की रद्द की गई यूपीटीईटी की नया परीक्षा कार्यक्रम घोषित कर 23 जनवरी को प्रदेश भर में दो पालियों में कराई गई। कार्यक्रम में निर्धारित तिथि पर उत्तरमाला जारी करने पर अभ्यर्थियों से आपत्तियां लेने और उसके निस्तारण की प्रक्रिया पूरी हो गई। इस परीक्षा का कार्यक्रम जब जारी किया गया तब चुनाव आचार संहिता नहीं लगी थी। ऐसे में अब आचार संहिता लागू होने पर पीएनपी ने 25 फरवरी को परिणाम के लिए अनुमति मांगी थी। सचिव ने बताया कि परिणाम घोषित करने के प्रस्ताव को शासन समिति ने नहीं अनुमति नहीं दी, इसे स्थगित कर दिया गया है। अनुमति न मिलने के कारण ही तेईस फरवरी को संशोधित उत्तरमाला भी जारी नहीं की गई। इसके मुताबिक आचार संहिता खत्म होने पर परिणाम घोषित करने के लिए नई तिथि शासन को प्रस्तावित की जाएगी। और नीचे आप देख सकते हैं टीईटी के परिणाम आएंगे दस के बाद। यहाँ आप देख सकते हैं क्योंकि दस तारीख तक, सात तारीख तक आपका चुनाव है और दस तारीख तक जो है, दस, दस तारीख को आपकी चुनाव जो हुआ है उसकी वोटिंग जो हुई है उसकी काउंटिंग डेट है, इसलिए अब यह संभवतः यह मान के चलिए, ठीक है, यह संभवतः यह मान के चलिए कि दस के बाद ही आपका परिणाम घोषित किया जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह तारीख तक आपका परिणाम घोषित कर दिया जाएगा, ठीक है। आशा करता हूं जितने भी अपडेट मैंने दिया आप उस अपडेट से संतुष्ट होंगे। रही बात कॉमन का, तो कॉमन नंबर के बारे में हमने आपको बताया कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको तीन से चार नंबर मिलेंगे, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि बातें आपको समझ में आई होंगी। वीडियो पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। वीडियो समाप्त करते हैं। Thanks, धन्यवाद।